आज का मेरा जो व्लॉग है वो डेडिकेट है मेरे सब्सक्राइबर को जिसने अभी कुस दिन पहले आपने मेरे व्लॉग में देखा होगा मिल ले पांच मैगी भीजी थी तो सब्सक्राइबर जो आप जो भी हो आपने अभी तक मुझे बताया नहीं कि आप कौन थे लेकिन आपका वो जो प्यार से दीवी मेगी है तो वो मैं आज बनाऊंगा और खाऊंगा तो यह जो आज का व्लॉग है दोस्ति यह आप पही डेडिकेट है तो प्लीज यार आप अभी तक बताया नहीं लेकिन आप मुझे बताओ आप कौन हो आप मैसेज कर दो कमेंट कर दो या कॉल कर दो मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और अगर आपको वैसे नहीं पता तो वैसे लो आप मेरा नंबर लिलो 9720966631 तो यह मेरा फॉर नंबर है अगर तुमें लगता है मुझे कॉल करनी चाहिए तो तो मुझे कॉल कर सकते हो तो आज कर जो व्लॉग है यह आप पर डेडिकेटिट है तो मैं आपके दी हुई गिफ्ट दी हुई मैगी बनाऊंगा और उसे काफी टेस्टी बनाऊंगा उसके बाद खाऊंगा हो सकेगा तो मैं अपने बतीजी और बतीजी को भी खिलाऊंगा तो चलने आगे चलते हैं और मेगी बनाते हैं तो वेल्कम गाईस स्वागत है आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में तो फ्रेंस मैंने जैसे कि आप से भूला तक ही आज का जो मेरा यह व्लॉग है यह डेडिके तो फ्रेंस अब मैं काट रहा हूं सिम्ला मिट्स आप देख सकते हो तो मेरे सब्सक्राइबर जो भी हो आप देखो मैं आपकी फेवरेट जो आपने मिलने भीज जाता हो मैं बना रहा हूं यह मेरी से कटिंग कर रहा हूं तो फ्रेंस शिम्ला मिर्च और प्याथ की कटिंग हो चुकी है अब मैं सीधे बनाता हूं मैंगी तो पहले इसको थोड़ा सा फ्राइब कर लेता हूं तो मैं अभी बना रहा हूं फिलाल आपकी दीवी दो मैंगी दो मैंगी मैंने निकाल ली है क्योंकि मैं हूं मेरे साथ दो तिन छोटे बच्चे हैं तो उन सब के लिए दो मैंगी न फूजाएगी क्योंकि सामका टाइम है तो थोड़ा-थोड़ा हलका फुलका नास्ता ही स तो यह सब आपके लिए मेरे सब्सक्राइबर आप चाहे एक हो या दो हो या पूरा ग्रूप हो यह आपके लिए है मैंगी इसके बाद डालते हैं मैंगी पहला पैकेट इसके अंदर और यह है दूसरा पैकेट इसको भी थोड़ा फ्राइब कर रहा हूं फ्रेंस इसको फ्राइब करके थोड़ा सा क्या होता क्रंची सा टेस्ट थोड़ा सा ओली टेस्ट आजाता इसमें तो इसलिए मैं इसको फ्राइब कर रहा हूं बागी आपना सब का अलग अलग तरीका होता है फिलाल मैं तो इसको तो फ्रेंस मैं इसमें आप पानी डाल रहा हूं तो पानी डालते हैं मिक्स कर लेते हैं पानी थोड़ा कम पड़ेगा तो इसलिए थोड़ा सवार पानी लेलते हैं अब इसमें डालेंगे महगी मसाला प्रेंज देख सकते हो यह देखो मेरा सैटान पहती जाए अपने आप ऐसे काम करता है प्रम हो जाएगी तो अब इसमें मसाला मिला दिया मैं इसको मिक्स कर रहा हूँ अब आध वैसे तो प्रेंज इसमें मैंगी मसाला इना फोता लेकिन नमक थोड़ा सा कम होता तो मैं थोड़ा सा नमक डाल देता हूँ हलिकासा नमक मैंगई में मिला देते हैं कि कोई कोई तो होता है जो यह जिसको पसंद में थोड़ा नमक मिला पसंद करता हूं कि कि मैं थोड़ा सा जाधा खाता तो है ज्यादा नहीं थोड़ा नॉर्मन है तो फ्रेंस मसाले सारे डल चुके हैं और मैंगी गलना सुरू हो गई है तो यह जस्ट पांच-छे मिनट के आसफास में बन जाएगी बाकी तो वैसे तो लिखा होता है दो मिनट लेकिन दो मिनट कमी लगते हैं इसमें पास से छे मिनट कभी को बार अगर आप थोड़ा मोटा बॉरतन ले लो तो मैक्सिमम आट या 10 मिनट के आसफास लग जाता है फिलाल आप देख सकते हैं मैंने यह सबजी रखने वाला डोंगा इस्तेमाल किया है कि यह पतला है इसमें क्या किते हैं जल्दी उपाल आ जा रहा है और इसमें खुड़ा जल्दी बन जाएगी सो मेरे जो भी सब्सक्राइबर में मिल यह मैगी गिफ्ट बेजी थी तो आपको मैंने उस दिन भी थैंक्यू बोला था आज भी थैंक्यू बोल रहा हूं और आज का जो यह सारा जो मेरा व्लोग है तो आपी को डेंडिकेटर है भाई अब आपको एक मैसेश दिया थैंक्यू सो मच भोला है तो आपने जो मैगी भी बेजी वह भी हम बना के खा रहे हैं मेरी भी रख्यूई है मैं विजस्ट खाता हूं तो ऐसे ही अपना प्यार बना के रखे मेरे साथ और ऐसे ही मेरे व्लोग देखते रहे और जितना जादा हो सके सब्सक्राइब करवाईए तो फ्रेंस मिलते हैं आप से अगले व्लोग में और तब तक के लिए बाई टेक केर एंड बी हपी ब्राइट